तो गाइस आज की इस वाली वीडियो में आपको Boss O.P का थमनेल टटोरियल देने वाला हूँ, इस वाली वीडियो को पूरा देख लेते हो तो दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी बिना टाइम वेस्टन करते हुए सले वीडियो को स्टार्ट करते हैं. Boss O.P का थमनेल बनाने के लिए दो एप्लिकेशन की जरूरत पड़ेगी. सबसे पहला एप्लिकेशन पिक्सलेब, दूसरा एप्लिकेशन पिक्सार्थ, सबसे पहले पिक्सलेब एप्लिकेशन ओपन कर लेना है. पेंचिल वाले ओप्शन पर जाके अपना टाक्स्ट लिख ल फिर दोनों टेक्स्ट को बढ़ा करके दोनों को बराबर कर लेना है। फिर इसका फॉन्ट का कलर चेंज करने के लिए कलर वाले ओप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर ग्रेडियंट वाले ओप्शन पर किलिक करके सोथे नंबर वाला ग्रेडियंट सिलेक्ट कर लेना है। फिर निसे वाले टेक्स्ट पर क्लिक करके उसमें भी ग्रेडियंट वाले ओप्षिन पर क्लिक करके थोड़ा स्क्रोल करके वाइट वाला ग्रेडियंट सिलेक्ट कर लेना है. यहां पर हमारा PIXLAB application का काम पूरा हो जाता है. फिर आपको PIXART application open कर लेना है. पिक्सार्ट एप्लिकेशन ओपन करके एडिट एफोटो वाले ओप्शन पर क्लिक करके अपना स्क्रिन सॉट एड़ कर लेना है अपना स्क्रिन सॉट एड़ करके क्रोप वाले ओप्शन पर क्लिक करके सिस्टिन पॉइंट नाइन वाला रेसियो सिलेक्ट कर लेना है फिर से क्रोप वाले ओप्शन पर क्लिक करके रिसाइज वाले ओप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर कौनसी भी संखिया डाल देना है फिर आपको नीसे की तरफ संखिया बता देगा वो संखिया डाल देना फिर आपके थमनेल की कोलिट फटेगी नहीं फिर से crop वाले option पर click करके adjust वाले option पर click करके अपने screenshot के हिसाब से adjust कर लेना है यह पर मैं adjust कर लेता हूँ तुम मेरी coffee भी कर सकते हो इस वाले option पर click करके यह पर Jonathan की photo add कर लेना है जोनाथन की photo कही से भी आप download कर सकते हो मैंने boss op के thumbnail से download किया है फिर से इस वाले option पर click करके वो वाला text add करना है जो आपने सबसे पहले pixel अप्लिक्शन में बनाया था वो वाला text add कर लेना है इस वाले text को थोड़ा rotate करके उपर की तरफ set कर लेना है फिर आपको sticker वाले option पर click करके यह पर आपको PUBG mobile search कर लेना है यह पर आपको red color वाला arrow दिख जाएगा वो वाला arrow add कर लेना है फिर आपको text वाले option पर click कर यह वाले दो emoji add कर लेना है यहाँ से डोव वाले option पर click करके बलर और opacity दोनों को full कर देना है position पर आके दोनों को zero कर देना है color पर जाके white कर देना है पर आपको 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 पर आ यहाँ पर हमारा थमनेल बनकर रेडी हो जाता है यहाँ पर आप देख सकते हो बॉस ओपी का थमनेल और मेने बनाया वो थमनेल गाईस थमनेल केसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना में मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई